स्वास्थ और संदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे फेरनेस क्रीमों में सबसे चादा लोग प्रिया फेरनेस क्रीम है जिसे ज़ादा तर महिलाए अपने खूपसूर्ती को इनहांस करने के लिए इस्तमाल मिलाती है गलो एंड लवली लगाने के तुरंत बाद ही आपका चेहरा गलो करने लगता है Glow & Lovely में Vitamin B3, Vitamin C और Vitamin E के साथ-साथ कई Multivitamins पाय जाते हैं जो चेहरे को प्रोटेक्ट करते हैं साथी आपके skin को soft भी बनाते हैं इसके साथ ही Vitamin E लगाने से चेहरे में कसाओ, नमी और चमक बढ़ती है विटामिन E कई पोशक तत्तों से भरपूर होता है जो त्वचा के लिए काफी फाइदे मन माना जाता है विटामिन E पॉल्यूशन और केमिकल यूगती ब्यूटी प्रोडक्ट्स की वज़ा से डैमेज होई स्कीन को रिपेर करने का काम करता है इसके नियामित इस्तमाल से चहरे पर गलो आता है और बढ़ती उम्र का असर कम हो जाता है देखा जाए तो गलो एंड लवली और विटामिन E दोनों को अलग-अलग इस्तमाल करना भी फाइदा पहुचाने वाला ही होता है लेकिन जब तोनों को साथ मिलाकर लगाया जाता है तो गजब का फाइदा देखने को मिलता है तो फिर गलो एंड लवली और विटामिन E को अपने चहरे पर कैसे अपलाई करना है इसके बारे में जाने के लिए बने रेस विडियो के साथ इसके लिए एक बॉल में दो चमच गलो एंड लवली फेस क्रीम ले ले इसके बाद इसमें दो से तीन विटामिन E कैपसुल का ओईल डाल कर आच्छे से मिक्स कर ले जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे किसी डिबी में भर कर रिश्टोर कर ले अब यह गलो एंड लवली फेस क्रीम और विटामिन E का पैक इस्तमाल में लाने के लिए तयार हो चुका है रोजाना रात में सोने से पहले से लगाने से बहतर रिजल्ट मिलेंगे गलो एंड लवली क्रीम और विटामिन E से बना पैक इस्किन के लिए काफी फैदमन माना जाता है नियामित इस पैक का इस्तमाल करने से चेहरे पर गलो आता है और बढ़ती उम्र का असर कम हो जाता है तो फिर आज आपने इस वीडियो में रोजाना रात में सोने से पहले चेहरे पर गलो एंड लवली एडवांच्ट मल्टी विटामिन फेस क्रीम के साथ विटामिन E लगाने के कुछ पहतर इन फैदों के बारे में जाए आशा है आपको हमारा ये वीडियो अवश्य ही पसंद आये हुगा हमारे ने ने स्वास्ति और सौंदरी संबंधी जानकारियों को बाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तदा हमारे वीडियो पसंद आयूँ दिसे लाइक और शेर चरूर करें ताकि इसी तरह हम नहीं नहीं जानकारियों आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद